Hello students, welcome to my YouTube channel Home Education. Today I am going to explain the poem A Photograph composed by Shirley Toulson. आइए ये पोएम शुरू करते हैं। इस पोएम को सुनते हुए आप मेरे चैनल Home Education को सब्सक्राइब कर लें ताकि क्लास नाइन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के CBSE board के वीडियोज आपको मिलते रहें। आइए पोएम पर आते हैं। The cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling. कवित्री जी कहती हैं कि उनके कमरे में एक कार्डबोर्ड लगा हुआ है, फ़ोटो वाला कार्डबोर्ड लगा हुआ है, उसमें एक फ़ोटो चिपकी हुई है। वो कार्डबोर्ड ये दर्शाता है मुझे कि कैसे दो चचेरी बहनें समुद्र में, समुद्र के पानी में छपाक वाला खेल खेलने गई थी, पैडलिंग वाला खेल खेलने गई थी। आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो समुद्र के पानी में पैर मारते हैं उसे पैडलिंग वाला गेम कह, कहते हैं। तो कवित्री कहती हैं कि उनके कमरे में जो कार्डबोर्ड लगा हुआ है जिसमें फ़ोटो लगी हुई है, वो फ़ोटो ये दिखाती है कि कैसे दो चचेरी बहनें समुद्र में पैर मारने वाला, पैडलिंग वाला खेल खेलने गई थीं। Each one holding one of my mother's hands. दोनों बहनों ने, दोनों चचेरी बहनों ने मेरी माता जी का एक हाथ पकड़ रखा था। And she the big girl, और मेरी माता जी सबसे बड़ी लड़की थी। Some twelve years or so, वो कुछ बारह साल की रही होंगी या फिर आसपास। All three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. तीनों लड़कियाँ शांत खड़ी हुई थीं, उनके बाल उनके चेहरे पर बिखरे हुए थे और वो एक अंकल जी के ऊपर मुस्कुरा रही थी जो अपने हाथ में कैमरा लिए हुए थे। A sweet face my mother's that was before I was born. ये मेरी मम्मी जी का बहुत ही प्यारा वाला चेहरा था। ये वो चेहरा था जब मैं पैदा भी नहीं हुई थी, यानी मेरे, मेरे पैदा होने से पहले का चेहरा था। And the sea which appears to have changed less, और जो सागर जो अब तब से लेके अब तक बहुत कम बदला है, washed their terribly transient feet, इस सागर ने उनके फुर्तीले पैरों को भयानक रूप से धो दिया था। तो ये था पहला स्टेंजा। अब आइए दूसरा स्टेंजा पर। Some twenty thirty years later she had laughed at the snapshot. कुछ बीस या तीस साल बाद वह उस photograph पर हंसती है। आपको ये, आपको ये बात बताना चाहते हैं कि अब जो पोएटेस की मदर हैं उनकी शादी ब्याह भी हो चुकी है, पोएटेस पैदा हो चुकी हैं, अब वो पोएटेस से बात कर, कर रही हैं। ये बात आप याद रखिएगा। Some twenty thirty years later she had laughed at the snapshot. कुछ बीस या तीस साल बाद वह photograph पर हंसती हैं और अपनी बेटी से कहती हैं, यानी पोएटेस से कहती हैं, क्या कहती हैं? See Betty and Dolly, she had say, देखो बेटी और डॉली को देखो, यानी चचेरी बहनों का नाम क्या है? बेटी और डॉली, जो उस पिक्चर में दिख रही हैं। बेटी और डॉली को देखो, शी हैड से, वह कहती है, and look how they dressed us for the beach, और ये भी देखो कि लोगों ने हमें बीच पर जाने के लिए कैसा कपड़ा पहनाया है, यानी उनका कपड़ा काफ़ी फ़नी दिख रहा है। The sea holiday was her past. कवित्री जी कहती हैं उनकी मम्मी छुट्टी मनाने समुंदर के पास जाती थी, पैडलिंग करती थी। माइन इज़ हर लाफ्टर, और मेरी जो खुशी है उनकी हँसी में ही मेरी खुशी है। यानी कवित्री जी कहती हैं कि मेरी जो खुशी है मेरी मम्मी की हँसी में ही उन, मेरी खुशी है। Both wry with the laboured ease of loss, दोनों ने बड़े आसानी से एक दूसरे को खो दिया। Now she has been dead nearly as many years as that girl lived. फिर कवित्री जी कहती हैं कि अब मेरी मम्मी को मरे हुए लगभग उतने ही साल हो गए हैं जितने साल की वो लड़की फ़ोटो में दिख रही है। यानी वो लड़की फ़ोटो में उनकी मम्मी कितने साल की दिख रही थी? बारह साल की something. And of this circumstance there is nothing to say at all, और इन परिस्थिति में कहने के लिए कुछ भी नहीं है। इट्स साइलेंस साइलेंस, हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा है। कहने का मतलब यह है कि अब उसकी माँ का देहांत हो गया तो सन्नाटा और निराशा उसको देखने को मिल रही है, सारी खुशियाँ ख़त्म हो चुकी हैं। तो स्टूडेंट्स, कैसी लगी ये पोएम? इसे बहुत ध्यान से सुनिएगा और मेरे चैनल Home Education को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, thank you.